हाय एवरीवन, तो इस video में हम लोग ये चीज़ फाइंड करने वाले हैं आपस में मिलकर कि आप सबके लिए सबसे अच्छा trading स्टाइल कौन सा है एंड एक्चुअली में कितने सारे trading स्टाइल्स अवेलेबल हैं stock market में जिसमें आप ट्रेड करके पैसा बना सकते हो। अब trading का मतलब क्या होता है, trading स्टाइल्स का मतलब क्या होता है, I hope कि ये सब आप ऑलरेडी जानते होंगे कि हम लोग नीचे बाई करते हैं, ऊपर सेल करते हैं, इसको हम लोग एक तरीके से trading बोलते हैं कि आपने नीचे के प्राइस पे लिया, ऊपर के प्राइस पे एग्जिट करा तो आपका प्रॉफिट हुआ, इसको हम लोगों ने बोल दिया trading है। इन्वेस्टमेंट का मतलब भी आप लोग जानते होंगे। अगर ये सब चीज़ें आप नहीं जानते तो यहाँ पर मैं एक ऊपर video लिंक कर दूंगा, आप उसको जाके देख लेना, तो आपके बेसिक सारे क्लियर हो जाएंगे। अब हम लोग को एक चीज़ पता है कि stock market में हम लोग का पैसा कब बनता है, जब हम लोग नीचे बाई करते हैं और ऊपर सेल करते हैं। एटलीस्ट trading में तो यही होता है। कितने टाइप्स की trading होती है ये भी जान लेते हैं और आपके लिए सबसे बेस्ट कौन सी रहेगी video के एंड में आपको ये खुद से पता चल जाने वाला है। तो आते हैं सबसे नीचे से स्टार्ट करते हैं। एक trading होती है जिसका नाम होता है स्कैल्पिंग। अब स्कैल्पिंग को हम लोग नॉर्मली क्या बोलते हैं कि आपकी किसी बड़ी सी चीज़ में से आप छोटा छोटा करके कुछ निकाल रहे हो तो उसको बोलते हैं हम लोग स्कैल्प कर रहे हैं। तो अगर मान लेते हैं आपका किसी स्टॉक का प्राइस हज़ार रुपये है और आप उसमें से सिर्फ और सिर्फ दो से पाँच रुपये का प्रॉफिट बनाना चाहते हो, इसको हम लोग बोलते हैं स्कैल्पिंग। अब जितने हम लोग के छोटे रिटर्न होंगे, जितना हम लोग की एक्सपेक्टेशंस कम होंगी, उतनी ही जल्दी ये चीज़ हम लोग को अचीव होते हुए दिखेगी। अब अगर हम लोग मान लेते हैं कि हम लोग कर रहे हैं बैंक निफ्टी में trading, तो उसमें हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एक बार चार्ट पे चल के देख लेते हैं। सो, ये है बैंक निफ्टी का चार्ट। अब एक्चुअली में स्कैल्पिंग करना पसंद क्यों करते हैं लोग, या फिर आपको करनी चाहिए या नहीं? सबसे पहले तो स्कैल्पिंग में मैं आपको बता दूं, आपको अपना टाइम ज़रूर देना पड़ेगा। सुबह सवा नौ बजे मार्केट ओपन होता है और साढ़े तीन बजे के आसपास क्लोज होता है, तो इस बीच में आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं स्कैल्पिंग की। आपको अपने हिसाब से कोई एक टाइम फ्रेम चूज करना है, उसके बाद आपको उस टाइम फ्रेम में ट्रेड करना है। अब आपको कितना टाइम देना पड़ेगा, तो एक घंटे का आप टाइम देते हो तो ये बहुत ज़्यादा इनफ होता है। एंड ये जो आपका टाइम होता है ये कभी भी स्टार्ट हो सकता है। आप सुबह सवा नौ बजे से भी स्टार्ट कर सकते हो, डे के बीच में भी स्टार्ट कर सकते हो। बस आपकी स्ट्रैटेजी क्लियर होनी चाहिए कि आपको कब यूज करना है उस स्ट्रैटेजी को। तो इसमें क्या होता है, हम लोग वन डे का टाइम फ्रेम यूज नहीं करते हैं, राइट, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, स्कैल्पिंग कर रहे हैं। स्कैल्पिंग आपका इंट्राडे ही का एक पार्ट है। इंट्राडे में छह घंटे होते हैं, तो हम लोग को पूरा छह घंटा नहीं बैठना होता है। स्कैल्पिंग में आपका जो ट्रेड चलता है, वो चलने का जो ड्यूरेशन होता है वो मैक्स टू मैक्स आपका पंद्रह से बीस मिनट होता है, क्योंकि पंद्रह से बीस मिनट में आपकी स्कैल्पिंग खत्म हो जाती है। अब इसको करते किस टाइम फ्रेम पे, इसको हम लोग करते हैं वन मिनट पे या फिर थ्री मिनट पे। तो वन मिनट का मैंने एक बार यहाँ पे चार्ट खोल देता हूँ। अब ये कोई स्ट्रैटेजी नहीं है, सिर्फ मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मान लेते हैं कि आपने देखा कि बैंक निफ्टी नीचे गिर रहा है पूरे टाइम से, और यहाँ पे बैंक निफ्टी ने क्या करा है, इसने एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन करा है। अब ये एकदम रैंडम चीज है, आपको दिख रही होगी बहुत अच्छे से कि यहाँ पे एक डबल बॉटम फॉर्म हुआ है। आप क्या करते हो कि डबल बॉटम के ब्रेकआउट पे आप बाई कर लेते हो। तो अगर हम लोग ब्रेकआउट की कैंडल का टाइम देखते हैं तो हम लोग को समझ में आएगा कि 257 पे आपने यहाँ पे ट्रेड में एंटर लिया था, यहाँ पे एक कैंडल क्लोज हुई, आपने यहाँ पे एंट्री ली, आपने ब्रेकआउट कैंडल के लो को अपना स्टॉप लॉस मान लिया। अब 257 से आपका ट्रेड ओपन हो चुका है और एक क्लोज कहाँ हो जाएगा, जैसे ही आपको वन इस टू वन मिलेगा। तो मान लेते हैं आपको यहाँ पे कहीं वन इस टू वन मिल गया और आपका ट्रेड क्लोज हो गया। अगर आप देखोगे कितने मिनट का ये ट्रेड था तो आपको समझ में आएगा वन टू थ्री फोर फाइव, तो पाँच मिनट के अंदर आपका ट्रेड कंप्लीट हो जाता है। या तो इसमें एसएल हिट हो जाएगा आपका दस पंद्रह मिनट में, या फिर आपका टारगेट हिट हो जाएगा दस पंद्रह मिनट में। अगर आप पंद्रह बीस मिनट से ज़्यादा होल्ड कर रहे हो, तीस चालीस मिनट तक होल्ड कर रहे हो, then वो आपका एक इंट्राडे ट्रेड हो जाता है प्रॉपर वाला।
तो इससे हम लोग को समझ में आता है अगर आपको एक दिन के अंदर ट्रेड लेना है तो उसमें आपकी दो स्ट्रैटेजीज होती हैं या फिर दो तरीके होते हैं। एक होता है आपका स्कैल्पिंग, दूसरा होता है आपका इंट्राडे, जो नॉर्मल वाला सब लोग करा करते हैं। तो स्कैल्पिंग की स्ट्रैटेजीज अलग होती हैं, नॉर्मल इंट्राडे की स्ट्रैटेजीज अलग होती हैं। अब तो बहुत आसानी से आप लोग ये चूज कर सकते हो कि आपके लिए स्कैल्पिंग बेटर है या फिर इंट्राडे। ये सारे पॉइंट्स आपको बस ध्यान में रखने हैं। सबसे पहला पॉइंट तो ये, अगर आप सुबह नौ बजे से तीन बजे तक खाली हो या फिर आपका काम ऐसा है जिससे आप घर पे बैठ के trading कर सकते हो तो आपके लिए इंट्राडे बेटर है। अगर नौ बजे से तीन बजे तक आपके बीच में सिर्फ एक घंटा आपको फ्री मिलता है और आप सीखना चाहते हो कि स्कैल्पिंग या इंट्राडे कैसे करते हैं तो आपके लिए स्कैल्पिंग बेटर है, क्योंकि एक घंटे में इंट्राडे करना थोड़ा सा ज़्यादा टफ हो जाता है। नाउ डिपेंड करता है कि आप स्ट्रैटेजी कौन सी यूज़ कर रहे हो। अगर आप मॉर्निंग आवर में सिर्फ और सिर्फ ट्रेड लेना पसंद करते हो तो हाँ, आप इंट्राडे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मॉर्निंग आवर अगर आपका मिस हो जाता है, मतलब सवा दस बजे के बाद अगर टाइम निकल जाता है तो उस समय आपका स्कैल्पिंग थोड़ा सा ज़्यादा बेटर होता है, इंट्राडे फिर आपका वहाँ से खराब हो जाता है। इंट्राडे आपको हमेशा कब करना चाहिए? सुबह नौ बजे से दस बजे तक, या फिर आपको इंट्राडे करना चाहिए दोपहर में दो बजे से तीन बजे तक। ये आपके बेस्ट टाइमिंग्स होते हैं इंट्राडे के, जब मार्केट में थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी होती है। अदरवाइज बहुत ज़्यादा चांसेस है आपका स्टॉक काफ़ी ज़्यादा टाइम साइडवेज रहेगा। और यहाँ पे अगर मैं बैंक निफ्टी का बताऊँ आपको तो जितना भी आपका ऑप्शन प्रीमियम आपने बाई करा होगा उसमें से काफ़ी ज़्यादा आपका डिके हो जाएगा, क्योंकि टाइम वैल्यू हमेशा डिके होती रहेगी अगर आपका स्टॉक का प्राइस मूव नहीं करेगा। तो ये चीज़ें आपको सीखने की ज़रूरत है। अब हम लोगों ने देख लिया कि स्कैल्पिंग क्या होता है, इंट्राडे क्या होता है। अगर आपके पास कोई भी नॉलेज नहीं किसी भी चीज़ की तो आपको स्कैल्पिंग भी अवॉइड करनी चाहिए, इंट्राडे भी अवॉइड करना चाहिए। जैसा कि आप लोग जानते हो यहाँ पे मेनली किस चीज़ की बात करते हैं हम लोग, यहाँ पे Swing Trading की बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग पोजिशनल Trading की बात करते हैं और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। क्या मुझे स्कैल्पिंग और इंट्राडे में कोई दिक्कत लगती है या मुझे नहीं पसंद आते हैं? तो ऐसा नहीं है। अगर आपके टाइम के अकॉर्डिंग ये चीज़ सेट बैठ रही है तो आप इन दोनों में से कोई भी कर सकते हो। हर एक trading स्टाइल आपका प्रॉफिटेबल होता है, बस आपको एक एज ढूंढने की ज़रूरत होती है। इस चीज़ के बारे में हम लोग आगे चल के बात करेंगे। फिलहाल चलते हैं अपनी अलग टाइप की trading स्टाइल के ऊपर। सो, ये वाला video आपका एक बेसिक पूरा का पूरा ओवरव्यू है, जिससे आपको पता चलेगा कि आपको कौन सी स्ट्रैटेजी यूज़ करनी चाहिए या फिर आपका कौन सा trading स्टाइल आपको ज़्यादा अच्छे से सूट करता है। यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ बैंक निफ्टी के एग्जांपल ले रहा हूँ, तो ऐसा मत सोचना आप लोग कि सारी की सारी चीज़ हम लोग इसी में करते हैं, आप किसी भी स्टॉक में कर सकते हो। तो अब अगर आप देखोगे हम लोगों ने अपना टाइम फ्रेम चेंज कर लिया है, जो कि पहले वन मिनट था, अब ये वन आवर का टाइम फ्रेम हो चुका है। और ये टाइम फ्रेम हम लोग का यूज़ किया जाता है जब आप बीटीएसटी करना चाहो, इसका भी मतलब अभी मैं बताता हूँ आपको, या फिर आप बहुत शॉर्ट टाइम के लिए एक ट्रेड लेना चाहते हो, जिसका मतलब आप तीन से चार दिन का कोई ट्रेड लेना चाहते हो। बीटीएसटी में आपका क्या होता है, बाय टुडे सेल टुमारो, मतलब आज आपको दोपहर में बाय करना है और कल सुबह आपको सेल कर देना है। ये होता है आपका बीटीएसटी। तीन से चार दिन अगर आप ट्रेड होल्ड करते हो, इसको आप very short term swing trading भी बोल सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। ये छोटे ब्रेकआउट्स पे या छोटे ब्रेकडाउन पे यूज करा जाता है। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक आपको रेंज बनती हुई दिखेगी। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा, ये एक रेंज थी, इसका ब्रेकआउट आया, आपने यहाँ पे कहीं बाई करा, मतलब बारह तारीख को आपने बाई करा और आपने एग्जिट कब करा, यहाँ पे कहीं आपने एग्जिट कर दिया। अब अगर हम लोग ये वाली डेट देखेंगे तो हम लोग को समझ में आएगा थोड़ा सा कि आपने 12 को एंट्री ली थी और 14 के आसपास आपने यहाँ पे एग्जिट लिया, 14 या 15 को आपने एग्जिट कर दिया। मतलब ये आपका कौन सा trading स्टाइल हुआ? ये हुआ आपका short term swing trading style. मतलब आपने 3 से 4 दिन के लिए होल्ड करा ट्रेड को और आपने उसके बाद एग्जिट कर दिया। क्या बीटीएसटी मुझे पसंद है, क्या फिर शॉर्ट टर्म मुझे trading पसंद है? तो मुझे बीटीएसटी उतना ज़्यादा पसंद नहीं है, क्योंकि हम लोग को नहीं पता कल मार्केट में क्या न्यूज़ आ सकती है, या फिर एक दिन के अंदर मोमेंटम का इंतजार करना, ये मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता, क्योंकि मुझे टाइम बाउंड trading करना बिल्कुल भी नहीं पसंद है। अगर मैंने यहाँ पे स्टॉक को बाई करा है तो मैं चाहता हूँ कि स्टॉक अपना टाइम ले। अगर वो 6 से 7 दिन लेना चाहता है ऊपर जाने में तो वो ले ले टाइम, लेकिन एक दिन के अंदर एग्जिट कर देना ये चीज़ मुझे पर्सनली पसंद नहीं है। तो मैं आपको क्या रिकमेंड करूंगा, अगर आपके पास टाइम है, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है तो आप बीटीएसटी के लिए जा सकते हो। अदरवाइज बहुत सिंपल एक चीज़ होती है जिसमें आप very short term swing trading भी कर सकते हो, जिसमें 4 से 5 दिन आपको देना होता है स्टॉक को मूव करने के लिए। ये सबसे बेस्ट किन के लिए है, जिन्हें ज़्यादा माथापच्ची नहीं करनी है stock market के अंदर, जो ईजिली रिटर्न्स बनाना चाहते हैं और कंसिस्टेंट बेसिस पे रिटर्न्स बनाना चाहते हैं। तो Swing Trading बहुत आराम से आप कर सकते हो। आपको सिर्फ हफ्ते में एक दिन ट्रेड लेना है। अगर आपको बाकी दिन बिजी हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका खुद से खुद स्टॉक वो वाला चलता रहेगा जहां पे भी उसे जाना होगा। आपको कोई छेड़खानी नहीं करनी होती है, आपको सिर्फ और सिर्फ स्टॉक्स बाई करने होते हैं। ये आप डेली भी कर सकते हो, वीकली भी कर सकते हो, मंथली भी कर सकते हो। अब अगर हम लोग वीकली और मंथली में डिफरेंशिएट करें तो हम लोग का एक नया trading स्टाइल आ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं पोजिशनल trading. अब उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो अब हम लोग आ चुके हैं मेरे फेवरेट trading स्टाइल के ऊपर, जिसको हम लोग बोलते हैं Swing Trading या फिर जिसको हम लोग बोलते हैं पोजिशनल trading. अब अगर आप Swing Trading की बात करोगे तो इसमें आपका टाइम फ्रेम आप नीचे देख सकते हो, ये वन डे का टाइम फ्रेम होता है। अगर आप देखोगे कि कहीं आपको ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे आपको कोई ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, तो आप क्या करोगे, हमेशा ब्रेकआउट और रिटेस्ट के बाद यहाँ पे कहीं बाई करते हो। क्या टाइम होराइजन होना चाहिए आपका कि आपको कितने टाइम में रिटर्न मिलने वाले हैं, तो यहाँ पे आपका जो टाइम होराइजन होता है वो होता है सेवन डेज से लेकर अराउंड अराउंड फिफ्टीन डेज। अब प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा कि सेवन डेज का मतलब क्या हुआ, हफ्ते में आपके पाँच दिन होते हैं, तो Trading डेज की हम लोग यहाँ पे बात करें कि सेवन Trading डेज दीजिए स्टॉक को और फिफ्टीन Trading डेज दीजिए स्टॉक को। इसके बीच में आपको रिटर्न्स मिलते हैं, या तो पॉजिटिव मिलते हैं या तो निगेटिव मिलते हैं, लेकिन आपका ट्रेड एंड हो जाता है पंद्रह दिन के अंदर। क्या लेकिन फिलहाल इस चीज़ को छोड़ते हैं और देखते हैं कि क्या ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है या फिर क्या ज़्यादा आपके लिए अच्छा है। तो अभी तक हम लोगों ने इंट्राडे की बात कर ली है, बीटीएसटी की बात कर ली है और हम लोगों ने Swing Trading की बात कर ली है। जो आपका स्कैल्पिंग है वो आपका इंट्राडे में आ जाता है, जो आपका वेरी शॉर्ट टर्म trading है वो आपकी बीटीएसटी में भी आ जाती है, जिसमें आप पाँच दिन के आसपास देते हो स्टॉक को मूव करने के लिए, और Swing Trading आपकी पंद्रह दिन के आसपास आ जाती है। तो इन तीनों में आपके लिए बेटर कौन सा है? तो अगर आपके पास दिन भर में बहुत ज़्यादा टाइम है तो आप स्कैल्पिंग और इंट्राडे सीख सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा आप कर सकते हो, पहले आप सीखने की कोशिश करो, अगर आपको पसंद आए तो आप ज़रूर उसकी तरफ जा सकते हो।
फिर हम लोग आते हैं बीटीएसटी या फाइव डे पे। अगर आप काफ़ी टाइम से stock market में हो और आपको पता है कि कल कौन सी न्यूज़ की वजह से कौन सा स्टॉक बढ़ने वाला है, या फिर आप जानते हो कि दो तीन दिन में किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर के किसी स्टॉक में बहुत ज़्यादा अच्छा मूव आने वाला है, अपसाइड या डाउन साइड, ये आप समझते हो क्योंकि आपको पता है कि कहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, कहाँ पे रिटेस्ट हुआ है, किस पैटर्न का यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला है, आपको एनालिसिस अच्छी खासी आती है, तो आप बीटीएसटी की तरफ जा सकते हो। अदरवाइज जो सबसे बेस्ट होता है वो होता है आपका Swing Trading और पोजिशनल Trading. तो पोजिशनल Trading की भी हम लोग बात कर लेते हैं। ये जो आपको यहाँ पे स्टॉक दिख रहा होगा ये मैंने पोजिशनल Trading के लिए ही लिया था और इसमें कैसे प्रॉफिट हुआ है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो अब यहाँ पे लग चुका है वीकली चार्ट और पोजिशनल ट्रेड में आपका जो टाइम होराइजन होता है वो होता है अराउंड टू टू सिक्स मंथ्स, तो दो से छः महीने का आपका टाइम होराइजन होता है, इसमें आपको रिटर्न्स मिलने के चांसेस होते हैं। अब अगर आप देखोगे तो वीकली में हम लोग अगेन फिर से सेम चीज़ देखते हैं कि यहाँ पे आपका एक रेजिस्टेंस था बहुत ज़्यादा पुराना जिसका ब्रेकआउट आया और उसी के ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट पे कहीं हम लोगों ने एंटर लिया। ये आप कैंडल देख सकते हो, बड़ी सी ग्रीन कैंडल, उसके बाद एक रिटेस्ट हुआ। इस ग्रीन कैंडल के हाई पे कहीं अगर हम लोगों ने एंटर करा होता तो हम लोग को कितने परसेंट का रिटर्न मिल रहा होता, अराउंड अराउंड अगर आप देखोगे तो थर्टीन परसेंट का। तो यहाँ पे कहीं पे भी जो स्क्रीनशॉट मेरे पास होगा मैं आपके साथ जरूर शेयर कर दूंगा। लेकिन इस टाइप के ट्रेड्स बहुत ज़्यादा ईजी टू एग्जीक्यूट होते हैं, इसमें आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है, आपको प्रॉपर प्राइस एक्शन देखना होता है और सिर्फ और सिर्फ एंट्री पे फोकस करना होता है। एग्जिट आपका बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, आपको वेट करना है पर्टिकुलर आपके एक टारगेट तक का और आपको एग्जिट कर देना है। यहाँ पे आपको डिसीजन कितनी बार लेना है, सिर्फ और सिर्फ दो बार डिसीजन लेना है, एंट्री करते समय और एग्जिट करते समय। इंट्राडे में आपको पूरे टाइम देखना होता है कि कहीं मार्केट की चाल तो बदल नहीं रही, कहीं से कोई न्यूज़ तो नहीं आ रही। बीटीएसटी में भी रात भर आप चैन से सो नहीं पाओगे क्योंकि आपको कल लगेगा अरे यार इतनी ज़्यादा क्वांटिटी लेके रखी है, स्टॉप लॉस तो छोटा है लेकिन कल कहीं हिट ना हो जाए। चार पाँच दिन में भी आपका वही सिस्टम रहता है। इससे बढ़िया है कि अगर आप Swing Trading और पोजिशनल Trading को ऐड कर दो। नौ ये video एक ऐसा video है जिससे आपके सारे के सारे बेसिक क्लियर हो जाएंगे। तो आपको करना क्या है ये आप पे डिपेंड करता है। मैं यहाँ पे किसी चीज़ से बायस्ड हूँ तो हाँ मैं बिल्कुल बायस्ड हूँ। मुझे Swing Trading और पोजिशनल Trading का कॉम्बो बहुत ज़्यादा पसंद है कि आप किसी स्टॉक को पंद्रह दिन के लिए बाई कर रहे हो, अच्छी चीज़ है। अगर आपको वो और प्रॉफिट दे रहा है तो क्या आप उसको होल्ड नहीं करोगे लॉन्ग टर्म के लिए? तो मैं बिल्कुल करूंगा, मैं उसको पोजिशनल में कन्वर्ट कर दूंगा और कम से कम दो महीने तक उस स्टॉक में होल्ड करके उसको और ज़्यादा प्रॉफिट के लिए अपने अकाउंट में रखे रहूँगा। तो ये चीज़ अगर आप सीखना चाहते हो, अगर आप करना चाहते हो तो इस चैनल के साथ बने रहो। ज़रूर आपको यहाँ पे नई नई स्ट्रैटेजीज मिलती रहेंगी। आपको सबसे ज़्यादा कौन सी स्ट्रैटेजी पसंद है या फिर कौन सी स्ट्रैटेजी आपको चाहिए अपने trading स्टाइल से रिलेटेड, वो आप नीचे मुझे कमेंट्स में ज़रूर बता देना। उसके ऊपर मैं जल्द से जल्द video लेके आऊँगा। Thank you so much for watching by the way. And अगर आपको video पसंद आया हो और अगर आपको चैनल पसंद आया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड video को लाइक कर सकते हो। Thank you so much.